हेलो दोस्तों, laptop Master में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त निशांत आज फिर आपके सामने एक नई वीडियो और एक नए laptop के साथ। आज हम लेके आए हैं newly launched H P Omen four zero five zero graphics के साथ छह G B dedicated D D R six graphics laptop. जी हाँ, Omen W D zero double seven zero T X laptop. आज हम इस laptop की unboxing करेंगे, इसका review करेंगे और laptop का बैक पैनल भी ओपन करके आपको दिखाएंगे। HP ने अभी omen में काफी लैपटॉप्स लॉन्च करे हैं। मोस्टली अब जो भी laptop omen लेके आ रहा है वो फोर थाउजेंड ग्राफिक्स के अंदर है। हमने इससे पहले भी एक वीडियो अपलोड करी थी, आपने जरूर देखी होगी, omen Transcend सीरीज जो HP ने लॉन्च करी है फोर जीरो सेवन जीरो graphics आठ जीबी के साथ। आज हम लेके आए हैं omen का इनिशियल मॉडल, जो स्टार्टिंग सीरीज आप कह सकते हैं फोर जीरो फाइव जीरो की। आई फाइव है थर्टीन जनरेशन में, सोलह जीबी रैम, पांच सौ बारह जीबी एस एस डी और फोर जीरो सिक्स जीरो graphics के साथ। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, laptop को अनबॉक्स करते हैं। कहीं मत जाइएगा, वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा। laptop का बैक पैनल भी आप, आपको ओपन करके दिखाएंगे। और अगर, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपसे यही कहूंगा, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। देखिए आपके लिए हम नई नई वीडियोस लेके आते रहते हैं, नए नए लैपटॉप्स का फिजिकली ओपन करके भी आपको दिखाते हैं, जिससे आपको पूरी नॉलेज मिल सके। आप laptop लेने जा रहे हैं, आप एक लाख का, दो लाख का laptop लेने जा रहे हैं, आपको पता होना चाहिए कि आप कितना अपग्रेड कर सकते हैं या नहीं कर सकते, उसके अंदर कौन कौन से पार्ट्स लगे हुए हैं। ये सारी इंफॉर्मेशन हम सिर्फ आपके लिए लेके आते हैं। चैनल सब्सक्राइब कर देंगे, जैसे जैसे सब्सक्राइब करते हैं तो हमारा भी हौसला बढ़ता है और हम कोशिश करते हैं नए नए लैपटॉप्स आपके लिए लेके आते रहे हम। और ये भी कोशिश करेंगे हम जल्दी से जल्दी आपके लिए वीडियोस अपलोड करें नए नए लैपटॉप्स की। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और करते हैं laptop को अनबॉक्स। चलिए दोस्तों करते हैं laptop की unboxing. तो दोस्तों laptop हमने ओपन कर लिया है, ये देखिए ये laptop है। पहले हम देखते हैं बॉक्स में हमें क्या क्या मिला है। इसके अंदर आपका एक प्रीमियम पावर कोड है, ये देखिए HP की जो प्रीमियम पावर कोड आती है वो साथ में है टू थर्टी वाट्स का पावर एडेप्टर। देखिए देखने में आपको पता चली जाता है कितना बड़ा पावर एडेप्टर है। तो चलिए दोस्तों आते हैं laptop पर। देखिए अगर laptop के हम बिल्ड क्वालिटी की बात करेंगे, आपने ध्यान दिया होगा जो हमने पीछे अभी ट्रांसेंड सीरीज लॉन्च की थी उसमें laptop में काफी स्लिकनेस थी। omen में HP ने उसको थोड़ा लाइट वेट भी करने की कोशिश की थी, वो टू पॉइंट जीरो नाइन का laptop था। यहाँ आपको थोड़ी सी थिकनेस मिल जाएगी अगर आप कंपेयर करेंगे तो ट्रांसेंड सीरीज से। राइट, इसकी अगर हम वेट की बात करेंगे तो approximately two point three nine K G का ये laptop मिलता है। बिल्ड क्वालिटी की बात करेंगे तो omen की, जैसे लास्ट वीडियो में मैंने बताया था, बड़ी जबरदस्त बिल्ड क्वालिटी आपको omen में मिलती है। मेटल बॉडी के अंदर laptop आता है। अगर हम बैक पैनल की बात करेंगे तो आप देखिए कितना बड़ा कूलिंग वेंट आपको इसमें मिलता है। रबड़ होती है इसके एयर पास होने के लिए, जो आपके laptop को थोड़ा सा हवा में रखती है। यहाँ आपके कूलिंग वेंट आपको सारी तरफ दिखाई देंगे। देखिए, gaming laptop का जो सबसे बड़ा मकसद होता है वो laptop को कूल रखने का होता है, तो जो आपको omen हमेशा देता है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं laptop के पोर्ट्स कौन कौन से हैं जो hp ने इसमें दिए हैं। फिर laptop को ओपन करेंगे और उसके बाद देखेंगे laptop की कॉन्फ़िगरेशन। दोस्तों laptop के लेफ्ट साइड में आप देखेंगे तो आपको सबसे पहला पोर्ट दिखाई देगा चार्जिंग के लिए, चार्जिंग जैक, जिससे laptop आप चार्ज करते हैं। फिर दिखाई देगा आपको H D M I two point one आपका टीवी या प्रोजेक्टर को कनेक्ट करने के लिए। उसके बाद आपको दिखाई देगा U S B type A five G B P S signalling rate के साथ, और एक पोर्ट आपको दिखाई देता है टाइप सी, जी हाँ, वो भी आपका five G B P S signalling rate के साथ आपको मिलता है इस laptop के अंदर। laptop के राइट साइड में देखेंगे तो सबसे पहला आपको पोर्ट दिखाई देगा R J forty five ten by hundred by thousand speed के साथ, गीगाबिट स्पीड हम कहते हैं। कभी भी आपको अगर फास्ट स्पीड चाहिए जो गेमर्स को चाहिए ही होती है, वो लैन यूज करते हैं इंटरनेट के लिए, वाईफाई यूज नहीं करते। दूसरा आपको दिखाई देगा एक port U S B type A five G B P S signalling rate के साथ। फिर आपको दिखाई देगा कूलिंग वेंट। उसके बाद आपको दिखाई देता है एक three point five M M का ऑडियो जैक, आपके हेडफोन माइक कनेक्ट करने के लिए, एक्सटर्नल स्पीकर आप कनेक्ट इससे कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं laptop की कॉन्फ़िगरेशन। शुरुआत करेंगे सबसे पहले सीपीयू से। Thirteen gen Intel core i five thirteen four two zero H processor आपको इसमें मिलता है। बेस स्पीड की बात करेंगे तो टू पॉइंट वन गीगाहर्ट्ज है। मोस्टली हमने देखा था आई सेवन के अंदर भी टू पॉइंट वन गीगाहर्ट्ज ही थी, लेकिन टर्बो बूस्ट टेक्नोलॉजी के साथ, जैसे कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ये प्रोसेसर आते हैं। ये टर्बो बूस्ट, इसकी जो मैक्सिमम क्लॉक स्पीड है वो है फोर पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज। अगर हम कोर की बात करेंगे तो एट कोर का प्रोसेसर है, जिसके चार कोर एफिशिएंट कोर है और चार परफॉर्मेंस कोर है। जो चार कोर है परफॉर्मेंस कोर, उनकी maximum clock speed four point six gigahertz, और जो चार एफिशिएंट कोर है उनकी मैक्सिमम क्लॉक स्पीड है थ्री पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज। देखिए, कभी कंफ्यूज मत होइएगा, मैं कई बार आपको बता चुका हूं इन कोर्स के बारे में। अगर आप जानना चाहते हैं आप पुरानी वीडियोस देख सकते हैं, और मैं कोशिश करूंगा एक वीडियो ऐसी बनाने की जिसके अंदर सिर्फ प्रोसेसर के बारे में मैं आपके साथ डिस्कस करूं। अगर हम लॉजिकल प्रोसेसर की बात करेंगे तो बारह इसमें लॉजिकल प्रोसेसर है, और एल थ्री की कैशे की बात करेंगे तो ट्वेल्व एम बी की एल थ्री कैशे आपको इसमें मिलती है। अब आ जाते हैं मेमोरी पे। सोलह जीबी की आपको इसमें रैम मिलती है। स्पीड है fifty two hundred mega D D R five RAM इसमें आपको मिलती है। दो अलग अलग चिप इसमें लगी हुई है, दो स्लॉट्स है, दोनों यूज है। जब हम laptop को बैक पैनल ओपन करेंगे आपको दिखाएंगे। अगर हम हार्ड डिस्क की बात करते हैं एस एस डी की, तो डब्ल्यू डी की एस एस डी है पांच सौ बारह जीबी की, जिसकी कैपेसिटी आपको मिलती है four seventy seven G B. बात करते हैं वाईफाई की, वाईफाई सिक्स ई और ब्लूटूथ फाइव पॉइंट थ्री आपको इसमें मिलता है। gaming laptop है, इनमें वाईफाई हमेशा स्ट्रांग रहता है आपको ज्यादा स्पीड देने के लिए। वैसे तो जैसे आपने अभी देखा था इसमें लैन पोर्ट भी है। मोस्टली जो गेमर्स होते हैं वो लैन पोर्ट प्रेफर करते हैं इंटरनेट के लिए, क्योंकि उसके अंदर स्पीड जो आती है वो स्टेबल रहती है।
ग्राफिक्स देखिए यू एच डी ग्राफिक्स है, लेकिन जो इसमें हमारे मेन ग्राफिक्स है वो है nvidia GeForce R T X four zero five zero. जी हाँ, छह G B dedicated D D R six graphics आपको मिलता है। देखिए omen आई फाइव सबसे पहले लेके आया है, आई फाइव के अंदर अपना फोर जीरो फाइव जीरो छह जीबी ग्राफिक कार्ड। देखिए शेयर्ड ग्राफिक्स भी है seven point nine G B, total आपको thirteen point nine G B मिलता है, लेकिन जो हमारा मेन होता है वो डेडिकेटेड होता है। डेडिकेटेड आपको इसमें ग्राफिक्स मिलता है। तो अगर आपने इसमें एडिटिंग करनी है, वीडियो एडिटिंग वगैरह कुछ भी करनी है, gaming करनी है आपने, आप इसमें सब कर सकते हैं। कुछ एक कमी है, आगे चल के इसमें डिस्कस करेंगे वो क्या है। जो कॉन्फ़िगरेशन हम अभी बात कर रहे थे और जो आप वॉइस सुन रहे थे वो हमने इसी laptop के माइक से रिकॉर्ड करी है। इससे आपको ये पता चल जाएगा इसके माइक की क्वालिटी कैसी है। इसमें आपको सोलह इंचेस का फुल एच डी डिस्प्ले मिलता है nineteen twenty by ten eighty resolution के साथ। रिफ्रेश रेट की बात करेंगे वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का इसमें आपको रिफ्रेश रेट मिलता है। I P S display है, माइक्रो एज एंटी ग्लेयर, और अगर हम निट्स की बात करेंगे तो टू फिफ्टी निट्स है और पैंतालीस परसेंट एन टी एस सी। इसमें H P True Vision ten eighty P full H D camera मिलता है आपको विद टेम्परल नॉइस रिडक्शन के साथ and integrated dual arrow digital microphones के साथ आपको इसका कैमरा मिलता है। और इसमें आपको प्राइवेसी शटर भी मिलता है, जब भी आपको कैमरा यूज नहीं करना है तो आप इसको क्लोज कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हमने इस laptop के अंदर वैलोरेंट गेम भी डाउनलोड कर ली है और आज इस laptop, पता नहीं इस laptop को देखने देख के मन करे कि यार गेम खेल के देखते हैं। बहुत ज्यादा गेम्स मैं नहीं खेलता, लेकिन आज हम इस laptop के अंदर gaming टेस्ट करेंगे और आपको दिखाएंगे कि इस laptop में कितनी स्मूथ गेम चलती है। वैलोरेंट आज हम आपको प्ले करके दिखाएंगे।
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
तो दोस्तों कैसा लगा आपको? आप भी वैलोरेंट गेम खेलते होंगे। देखिए मेरे gaming स्किल पे मत जाइएगा कि आपको ये लगा होगा मेरा प्लेयर तो डायरेक्ट प्लेयर हो गया, लेकिन मेरे को गेम खेलने नहीं आती है बहुत ज्यादा। लेकिन मैंने जो देखा इसकी स्मूथनेस, बाकी laptop में भी हमने देखी है gaming, लेकिन आपको खुद फील हुआ होगा इसके फ्रेम पर सेकंड्स या वन टू फोर्टी हर्ट्ज की स्क्रीन, आपको समझ में आ गया होगा कि कितना पावरफुल laptop है ये। इसमें आपको full size four zone R G B backlit keyboard आपको इसमें मिलता है। तो चलिए दोस्तों, समय आ गया laptop के बैक पैनल को ओपन करने का। इसका बैक पैनल ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं laptop के अंदर के पार्ट्स। तो दोस्तों laptop हमारा ओपन हो गया है। देखिए laptop ओपन करना इतना इजी नहीं होता जितना आपको वीडियो में लगता है। आप मत कोशिश करिएगा कि अगर आप कोशिश करेंगे तो इसके जो हुक्स होते हैं वो ब्रेक हो जाएंगे, उसके बाद आपसे ये पैक दोबारा नहीं होगा। जब भी आपने ओपन करवाना हो तो किसी टेक्नीशियन से ही ओपन करवाइएगा। तो देखिए बॉस, ये हमारा laptop है जो हमने ओपन किया है। यहाँ सी पी यू और ग्राफिक्स आपको दिखाई दे रहे हैं, दोनों के साथ फैन अटैच है। दोनों के लिए अलग अलग फैन होता है क्योंकि ग्राफिक्स भी हीट करता है जब आप gaming करते हैं या आप डिजाइनिंग करते हैं। ये आप देख रहे हैं रैम, आप रैम को अपग्रेड कर सकते हैं। आठ आठ जीबी की रैम लगी हुई है। आप दोनों को रिमूव करके सोलह सोलह जीबी या बत्तीस बत्तीस जीबी की आप रैम इसमें लगा सकते हैं। यहाँ आपकी एस एस डी लगी हुई है। एस एस डी भी आप अपग्रेड करना चाहें तो अपग्रेड कर सकते हैं। एस एस डी रिमूव करके आपको अपग्रेड करनी होगी। यहाँ पे आपका वाईफाई सिक्स है। ये आपकी बैटरी है जो इसमें लगी हुई है, सिक्स एल की बैटरी है और तिरासी वर्क आवर्स के साथ। यहाँ पे दो आपको बी एंड ओ के स्पीकर्स दिखाई देंगे, एक यहाँ पे एक यहाँ पे लगा हुआ है। तो दोस्तों आज हमने ओपन किया Omen W D zero double seven zero T X यानी सात सौ सत्तर टी एक्स, जो आई फाइव थर्टीन जनरेशन, सोलह जीबी रैम, पांच सौ बारह जीबी एस एस डी। आज हमने देखा इस laptop के पोर्ट्स भी आपने देखे अंदर, आप इसको हमने देखा अपग्रेड कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं laptop के यूसेज की। देखिए अगर हम देखेंगे gaming के लिए तो परफेक्ट है, वन फोर्टी फोर हर्ट्ज की स्क्रीन है जो एक गेमर को चाहिए। एडिटिंग के लिए ये laptop परफेक्ट है, आप यूज कर सकते हैं। Graphics four zero five zero graphics है, लेकिन इसमें आप जरूर ध्यान रखिएगा जब भी आप कोरल ड्रॉ फोटोशॉप में आपने काम करना हो तो इसकी स्क्रीन का रेजोल्यूशन जरूर चेक करिएगा। ये अगर आप कलर क्लैरिटी के लिए चाहते हैं तो ये laptop आपके लिए यूज नहीं हो पाएगा क्योंकि ये पैंतालीस परसेंट एन टी एस सी के साथ ही आता है, तो कलर एग्जैक्ट कलर क्लैरिटी आपको नहीं मिलेगी। हाँ, आपने अगर gaming करनी है तो laptop परफेक्ट है। आप अभी तक जो भी मार्केट में मोस्टली गेम्स अवेलेबल है आप सब इसके अंदर स्मूथली प्ले कर सकते हैं। मैंने खुद इसमें gaming करके देखी, थोड़ी बहुत टेस्ट करी। मैं बहुत बड़ा गेमर नहीं हूँ, लेकिन मैंने gaming टेस्ट करके देखी, बहुत ही स्मूथ चल रही थी। देखिए वन फोर्टी फोर हर्ट्ज की स्क्रीन हमें gaming के लिए चाहिए होती है, इसका रिफ्रेश रेट होता है। मैं आपको एक बात और बता दूं, काफी लोग मार्केट में ये सोचते हैं कि अगर gaming हमें चाहिए तो gaming अगर हमें करनी है तभी gaminglaptop हमने परचेज करना है। देखिए gaminglaptop और नॉर्मल laptop का डिफरेंस क्या होता है। gaminglaptop में आपको कूलिंग एक्स्ट्रा मिलती है। जैसे HP अपनी omen टेक्नोलॉजी के अंदर टेम्पेस्ट कूलिंग देता है, जिससे laptop आपका कूल रहता है। आप कितनी भी पावरफुल गेम क्यों ना प्ले कर रहे हो, आप दो घंटे से तीन घंटे से आप प्ले कर रहे हो तो भी laptop आपका कूल रहता है। नॉर्मल लैपटॉप्स क्या होते हैं, वो हीट कर जाते हैं क्योंकि उनमें सिंगल फैन होता है, उसमें टेम्पेस्ट कूलिंग आपको नहीं मिलती है। यही डिफरेंस आता है सिर्फ। अगर आपने आप चाहते हैं कि मैं अभी मेरे को gaming नहीं करनी, फ्यूचर में करनी होगी, तो भी आप ये laptop ले सकते हैं। आप नॉर्मल अपनी वर्किंग कर लीजिए, आपने अपने नॉर्मल डिजाइनिंग करनी है या आपने प्रोग्रामिंग करनी है, आपने फोटोशॉप एक्सेल पे काम करना है, आप किसी भी वर्किंग के लिए laptop को ले सकते हैं। ये सिर्फ gaming के लिए नहीं होता। हाँ, gaming हम इसलिए gaming के लिए कहते हैं क्योंकि ये काफी हैवी होता है कि अगर आपने कितनी भी हैवी gaming कर ले ये कूल रहता है। देखिए अगर आप प्राइसिंग की बात करेंगे तो omen ने इस laptop को अप्रोक्सीमेटली one lakh five thousand की कॉस्ट में लॉन्च किया है। आप मार्केट में जब लेने जाएंगे तो एक लाख से एक लाख पांच हजार के बीच में आपको ये laptop मिल जाएगा। और हाँ, इसके साथ हाइपर एक्स की एसेसरीज लेना मत भूलिएगा। जैसा हमने पीछे दिखाया था, हमारे पास अभी भी रखा है जो अभी ट्रांसेंड सीरीज के साथ HP दे रहा है, बंडल करके वायरलेस हेडफोन दे रहा है। इसके साथ भी अगर आप बात करेंगे तो देखिए जब हम ये वीडियो बना रहे हैं तो HP इसके साथ हाइपर एक्स का सोलो कास्ट नौ सौ निन्यानवे रुपए में सिर्फ सिर्फ नौ सौ निन्यानवे में दे रहा है। तो जब भी आप जाएंगे तो देखिएगा हाइपर एक्स की एसेसरीज जरूर चेक करिएगा, क्योंकि हाइपर एक्स की एसेसरीज में अगर मैं कहूंगा हेडफोन हो या वायरलेस माउस हो या माउस हो, सारे gaming है और जिसकी क्वालिटी, इसके बारे में मैंने आपको कहा एक मैं वीडियो जरूर बनाऊंगा कि जिसमें हमारे पास हाइपर एक्स के हेडफोन और माउस होंगे, उसकी क्वालिटी के बारे में भी हम आपके साथ डिस्कस करेंगे, तो वो लेना मत भूलिएगा। HP अभी इसके साथ एक साल की वारंटी दे रहा है, आप इसको एक्सटेंड कर सकते हैं, दो साल और एक्सटेंड कर सकते हैं। जब आप HP वर्ल्ड पे जाएंगे वहां पे एग्जीक्यूटिव से जरूर पूछिएगा, अगर आपको एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन भी चाहिए तो वो भी आपको मिल जाएगा। मैं आपको फिर भी यही कहूंगा, हमेशा यही कहता हूं, अगर आपने कभी भी एक्सटेंडेड वारंटी या कभी भी एक्सटेंडेड डैमेज प्रोटेक्शन लेना हो तो वो सिर्फ और सिर्फ HP वर्ल्ड से ही लीजिएगा या HP की वेबसाइट से अपग्रेड कराइएगा। कभी भी किसी भी थर्ड पार्टी से एक्सटेंडेड वारंटी नहीं लीजिएगा, वो आपको नहीं मिलती है। देखिए वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। और हाँ, अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। आगे भी आपके लिए हम ऐसी नई नई लैपटॉप्स की वीडियोस लेके आते रहेंगे। आपके सब्सक्रिप्शन और लाइक्स ही हमारा हौसला बढ़ाते हैं और हम नई नई वीडियोस बनाने के लिए आपके लिए एक्साइटेड रहते हैं। तो दोस्तों अभी भी आपके कोई डाउट्स क्लियर नहीं हो तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछ सकते हैं। तो वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगली वीडियो में नए laptop के साथ। जय हिंद।